आज बनाएँगे बच्चों का फेवरेट ब्रेड का नाश्ता। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बनाना बताएँगे आपको ब्रेड का नाश्ता। बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा क्योंकि बच्चे चटकारे लेकर खाएँगे इसको, टिफिन में डालकर दे सकते हैं या फिर छोटी मोटी भूख में बना सकते हैं या फिर छुट्टी वाले दिन बना सकते हैं। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है आज की। तो चलिए बनाते हैं ब्रेड की रेसिपी। दोस्तों, ब्रेड की रेसिपी बनाने के लिए हमें चाहिए ब्रेड इस तरीके से। मैंने ब्राउन ब्रेड लिए हैं, आप चाहें तो मल्टीग्रेन आटे के ब्रेड ले सकते हैं या फिर आप वाइट ब्रेड भी ले सकते हैं। हो सके तो दोस्तों आप ब्राउन ब्रेड ही लें या फिर मल्टीग्रेन वाले ब्रेड लें, क्योंकि ये हेल्दी होते हैं, आपको फ़ायदे ही देंगे। तो इस तरीके से ब्रेड लिए हैं मैंने चार और इनको किसी कटोरी की हेल्प से इस तरह से काट लेंगे। ध्यान रखिए दोस्तों, कटोरी जो हो वो इस तरह से होनी चाहिए, इसके किनारे बिल्कुल शार्प होने चाहिए। अगर आपके कटोरी के किनारे जो हैं वो मुड़े हुए होंगे तो ब्रेड अच्छे से नहीं कटेंगे। तो इस तरीके की कटोरी आपने लेनी है। कोई भी कटोरी हो, बड़ी हो छोटी हो, ले सकते हैं। तो इसी तरीके से मैं और भी ब्रेड काट लूँगी। थोड़ा सा जोर लगाकर इसको अच्छे से काट लें। तो ये कट चुके हैं। अब इसको तो रख देते हैं हम साइड और लेंगे एक कप बेसन इस तरीके से। बेसन मैंने बारीक वाला लिया है, आप चाहे तो मोटा भी ले सकते हैं। बेसन को हम छान कर ले रहे हैं। तो बेसन हमारा छन चुका है और इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक सफ़ेद वाला और डालेंगे इसमें थोड़ी सी हल्दी और इनको मिक्स कर देते हैं और इसका हमने घोल सा बनाना है। तो पानी डालकर आपने इस तरह से इसका घोल तैयार कर लेना है। देखिए पूरा अच्छे से फेंट लीजिए ताकि इसमें लम्स ना रहे। तो इस कंसिस्टेंसी का आपने घोल बनाना है, ना ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा टाइट बनाना है। तो आप देख रहे हैं इसी तरह का घोल आपने लेना है। अब क्या करेंगे दोस्तों, लेना है आपने एक पैन। पैन में आपने एक चम्मच घी का डाल लेना है। मैं देसी घी ले रही हूँ, आप चाहे तो देसी घी ले लीजिए या फिर ऑयल ले लीजिए। तो इस तरीके से डाल लिया है और इसको गर्म होने देते हैं। गर्म होने के बाद दोस्तों इसमें डालेंगे इस तरह से एक कटा हुआ प्याज। प्याज डाल लिया है। प्याज डालने के बाद दोस्तों डालेंगे इसमें आधी कटी हुई शिमला मिर्च। इस तरीके से मैंने ये बारीक बारीक काट ली थी और इनको सौटे करेंगे, इनको मिक्स करेंगे, थोड़ा सा हम इसको रोस्ट करेंगे। हमें दोस्तों इस रेसिपी में सब्जियों का जो टेस्ट है वो क्रंची सा चाहिए, तो हम इसको ज़्यादा तो नहीं पकाएंगे, बस हल्का सा ही इसे पकाएंगे। और इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए इसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा अदरक इस तरह से घिस कर और डालेंगे इसमें थोड़ा सा पनीर। इस तरह से मैंने ये पहले ही काट कर रख लिया था छोटे छोटे पीसीज में, वो भी डाल लेते हैं। आपके पास मकई के दाने हैं वो भी डाल सकते हैं या फिर और सब्जी लेना चाहते हैं वो भी आप डाल सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने ये सब्जियां डाल ली हैं और थोड़ा सा इसमें डाल लेते हैं नमक, बस आधा छोटा चम्मच, ज़्यादा नहीं डालेंगे, बस सब्जियों के अकॉर्डिंग आप नमक डाल लीजिए। और इसको इस तरह से मिक्स करके थोड़ा सा पकाएंगे, बस एक मिनट आपने इसको कुक करना है, ज़्यादा नहीं करेंगे इसको कुक। और अब लेंगे दोस्तों कटोरी, इस तरह से एक ही साइज़ के आप कटोरियाँ ले लीजिए। और इन पर लगाना है आपने अंदर की साइड घी। घी से आपने अच्छे से ग्रीस कर लेना है। और जो हमने ब्रेड काट कर रखे थे वो इसी कटोरी के साइज़ के थे, तो वो अच्छे से आ जाएँगे इसमें और आपने डाल लेने हैं। ऊपर से रखेंगे हम एक एक इस तरह से कटा हुआ प्याज। आपने एक जैसे प्याज काट लेने हैं, इस तरह से आपने प्याज डालना है। अब इस पर डालेंगे दोस्तों, ये है आपके पास पिज़्ज़ा सॉस ना हो तो आप यहाँ पर टोमेटो केचप भी ले सकते हैं। तो मैंने पिज़्ज़ा सॉस भी इस तरह से लगा लिया है। प्याज के नीचे भी लगा सकते हैं और ऊपर भी इस तरीके से हमने सॉस लगा लिया है। और इस पर डाल लेते हैं, ये है पेरी पेरी मसाला। बहुत ही बढ़िया टेस्टी रेसिपी बनेगी, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और इसके ऊपर डाल लेते हैं जो हमने सब्जी अभी पका कर रखी थी, बस वो डाल लेना है आपने इस तरीके से। अब लिया है मैंने यहाँ पर बेसन वाला घोल और इसमें डाल लेते हैं एक पैकेट इनो का। इनो जो मिलती है वो डाल लेना है। अगर आपके पास इनो ना हो तो आपने क्या करना है, इसमें डालना है बेकिंग सोडा थोड़ा सा, आधा छोटा चम्मच डाल लें और उसके ऊपर थोड़ा सा पानी डाल लें इस तरीके से, ताकि ये एक्टिव हो जाए। और इसको मिक्स कर देते हैं अच्छे से। मिक्स करते ही दोस्तों ये इस तरह से फूल जाएगा। देखिए कितना ज़्यादा हो गया है घोल। और आपने इस पेस्ट को डालना है कटोरियों में। अभी हम डाल लेते हैं यहाँ पर, ये मैंने एक क्यूब चीज़ का लिया है। चीज़ आप कोई भी ले सकते हैं या फिर चीज़ स्लाइस भी ले सकते हैं, तोड़कर वो डाल लीजिए। मैं यहाँ पर ये कद्दूकस करके डाल रही हूँ, बस इतना ही डालेंगे। तो अब चलते हैं दोस्तों गैस पर। गैस पर रखनी है आपने कढ़ाई। कढ़ाई में दोस्तों आप इस तरह से कोई स्टैंड लगा सकते हैं, या फिर अगर आपकी कढ़ाई में जो जाली आती है वो पूरी पूरी आ जाए तो आपको स्टैंड लगाने की ज़रूरत नहीं। साथ में इसमें डाल लेते हैं पानी, क्योंकि हम इस रेसिपी को भाप में पकाएंगे। तो इस तरह से मैंने ये जाली रख ली है और ऊपर से रख लेनी है आपने सारी कटोरियाँ जो हमने अभी रेडी की थी। अब दोस्तों इसमें डालेंगे जो हमने बेसन वाला घोल तैयार किया था वो डाल लेते हैं। बस ज़्यादा नहीं डालेंगे, इतना इतना बहुत है, क्योंकि ये फूलेगा भी, तो फूलने के लिए हमें इसमें थोड़ा सा स्पेस चाहिए। और देखिए इसको ढककर पका लेते हैं 10 से 15 मिनट। 15 मिनट में आपकी रेसिपी बनकर तैयार हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों 12 मिनट मेरे हो चुके थे। अब इसमें मैं टूथपिक डाल के दिखा रही हूँ आपको। इसमें थोड़ा सा चिपक रहा है, यानी कि अभी इसमें थोड़ी सी कसर रहती है। और अब इसको थोड़ा सा 2-3 मिनट और पका लेते हैं। तो ये पका ली है दोस्तों, ढककर आपने पकाना है। तो 2-3 मिनट के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए दोस्तों ये हो चुकी है। अब आपने इसको ठंडा होने के लिए रख देना है, क्योंकि गरम-गरम आप निकालेंगे तो वो निकलेगी नहीं।
और अगर आप इसको ठंडा करके निकालेंगे ज़रा सा, फिर ये अपने आप निकल जाएगी। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरह से ये निकल जाएगी। बहुत ही बढ़िया रेसिपी बनी है और फटाफट से बनकर रेडी हो गई है। बच्चों के टिफ़िन में आप डालकर दे सकते हैं। बड़ी ही हेल्दी रेसिपी है। आप एक बार इसे ज़रूर बनाकर देखें। बच्चों को भी पसंद आएगी, बड़ों को भी पसंद आएगी। तो इस तरह से आप इसको सर्व कर सकते हैं। किसी चटनी के साथ या फिर सॉस के साथ खा सकते हैं। देखिए मैं आपको काट के भी दिखा रही हूँ। इस तरीके से दोस्तों आप बच्चों को दे सकते हैं बनाकर या फिर मेहमान आने पर भी बना सकते हैं या छोटी मोटी भूख लग रही हो तब भी आप इसे बनाकर खा सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी आपको आज की हमारी वीडियो? अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों ऐसी ऐसी रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक धन्यवाद।